हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक नए वीडियो लेक्चर में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं duty of letter box peon, इससे संबंधित CLAUSE NO. 48 से लेके 54 तक क्लोज नंबर के हमारे जितने भी IMPORTANT क्वेश्चंस बनते हैं सभी को इस वीडियो में हम कवर करेंगे। तो आप ज़रूर सभी क्वेश्चंस को अच्छे से देखिएगा क्योंकि ये बार बार आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। यहाँ पे आज हमारा फर्स्ट क्वेश्चन बोला गया, if any person after taking delivery refuses to pay amount due. तो यहाँ पे बोला गया हमारे पास कि कोई भी व्यक्ति अगर आर्टिकल को लेने के बाद उसके ऊपर अगर कोई भी अमाउंट ड्यू है उसको मना करता है देने से, देन क्या होगा? Fine under Indian penal code, fine under post office act, offence under section 263 या फिर ऑल ऑफ the above. तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो ये होगा हमारे पास fine under Indian penal code, भारतीय दंड संहिता के तहत उसके ऊपर जुर्माना लगाया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया, postman is forbidden to deliver any article on which any sum of money is due to post office. डाकिए को ऐसी कोई भी वस्तु वितरित करने से मना किया जाता है जिस पर पोस्ट ऑफिस को कोई भी राशि अभी देनी है। तो यहाँ पे बोला गया true false, only in some cases none of the above. तो सत्य है, झूठ है, या फिर कुछ मामलों में, या फिर इनमें से कोई भी नहीं। तो पो-, POSTMAN जो होता है उसको इस चीज़ के लिए मना किया जाता है कि वो किसी भी ऐसे आर्टिकल की डिलीवरी ना करे जिसके ऊपर अभी कोई भी चार्जेस पोस्ट ऑफिस को देने हैं। तो यहाँ पे हमारे पास क्या इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा, ट्रू। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है हमारे पास, postman is not bound to give change. तो जो POSTMAN होता है, डाकिया होता है, वो चेंज देने के लिए बाध्य नहीं होता है। यानी कि आपने अगर 10 रुपये से उसका पोस्टल, पोस्टल स्टेशनरी उससे खरीद दिया तो आपके 8 रुपये बन, आपके 12 रुपये बनते थे, आपने उसको 20 रुपये दिए हैं तो वो 8 रुपये आपको वापस देने के लिए बाध्य नहीं है। इस क्वेश्चन का यह मतलब है। तो ट्रू या फॉल्स, तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा ये होगा हमारे पास ट्रू। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया, postman can deliver any registered insured और parcel without obtaining signature of addressee on receipt और एक्नॉलेजमेंट। डाकिया रसीद या पावती पर प्राप्तकर्ता के हस्ताक्षर प्राप्त किए बिना किसी भी पंजीकृत बीमित या पार्सल को वितरित कर सकता है। ट्रू या फॉल्स, तो ऐसा कुछ भी नहीं है, ऐसा वो बिल्कुल नहीं कर सकता है। POSTMAN को इस चीज़ के लिए मना किया जाता है कि वो किसी भी रजिस्टर्ड इंश्योर्ड या फिर पार्सल को बिना सिग्नेचर के उसको डिलीवर ना करे। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया, postman is not forbidden to deviate from his prescribed beat. डाकिए को अपनी निर्धारित बीट से विचलित होने की मनाही है, यानी कि उसको अपनी जो उसकी प्रेस्क्राइब्ड बीट है उसके बाहर नहीं जाना है। ट्रू या फॉल्स, तो बिल्कुल इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा, ये होगा हमारे पास ए ट्रू। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया, in small post office in rural areas where no separate postman और delivery agent attached to post office who make arrangements to deliver unregistered articles on his responsibility. तो जो भी हमारे पास रूरल एरियाज़ में छोटे डाकखाने होते हैं या छोटे पोस्ट ऑफिसेज होते हैं, वहाँ पर क्या होता है, अगर हमारे पास अगर कोई भी वहाँ पर सेपरेट अलग से POSTMAN या फिर डिलीवरी एजेंट उस डा-, पोस्ट ऑफिस से जुड़ा हुआ नहीं है तो कौन अनरजिस्टर्ड आर्टिकल्स को डिलीवर करने के लिए अरेंजमेंट करेगा, वो भी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी के ऊपर। ऑप्शंस बोली हैं post master, head postman, superintendent या फिर एनी वन अबव। तो इसको जो अरेंजमेंट्स करेगा वो करेगा पोस्ट मास्टर। तो यहाँ पे जो सही ऑप्शन आएगी आएगी हमारे पास ए।
In small post office in rural areas where no separate postman or delivery agent attached to post office who make arrangements to deliver insured in articles pay money order articles on his responsibility. तो यहाँ पे बोला गया ग्रामीण क्षेत्रों में अगर कोई भी ऐसा पोस्ट ऑफिस है जो छोटा पोस्ट ऑफिस है और वहाँ पे क्या है कोई भी एक्स्ट्रा यानी कि कोई भी सेपरेट अलग से POSTMAN या डिलीवरी एजेंट उससे नहीं जुड़ा हुआ है तो वहाँ पर जो भी इंश्योर्ड आर्टिकल्स होंगे, मनी ऑर्डर्स होंगे, उनको क्या डिलीवर करने के लिए जो अरेंजमेंट्स हैं वो किसके द्वारा किए जाएंगे। यहाँ पे बोला गया post master, head postman, superintendent या फिर deliver only at post office. देखिए पिछले में अनइंश्योर्ड के लिए बोला गया था हमारे पास और अनरजिस्टर्ड के लिए बोला गया था, तो उस चीज़ के लिए क्या था हमारे पास कि पोस्ट मास्टर उस चीज़ के लिए अरेंजमेंट्स करता है। बट अगर कोई भी हमारे पास इंश्योर्ड आर्टिकल है, मनी ऑर्डर है, तो उसको सिर्फ पोस्ट ऑफिस पर ही डिलीवर किया जाएगा। तो यहाँ पे डी ऑप्शन हमारे पास सही हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया addressee not bound to pay amount due on articles, प्राप्तकर्ता लेखों पर देय राशि का भुगतान करने के लिए बाध्य नहीं है यदि if he take the article, अगर वह आर्टिकल को प्राप्त करता है, if he don't want to take delivery, यदि वह आर्टिकल की डिलीवरी नहीं लेना चाहता है, बोथ the above या फिर नन ऑफ the above. तो हमारे पास इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा बी, अगर हमारे पास एड्रेसी है कोई भी आर्टिकल को लेने से लेना नहीं चाहता है तो वो उसके ऊपर अगर कोई भी चार्जेस ड्यू हैं तो उनको देने के लिए वो बाध्य नहीं होगा। If addressee don't want to take delivery then written on article, यदि प्राप्तकर्ता डिलीवरी नहीं लेना चाहता है तो उस आर्टिकल के ऊपर क्या लिखा जाएगा, नो इंटरेस्टेड, अनक्लेम्ड, रिफ्यूज्ड या फिर एनी अदर। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा ये होगा हमारे पास सी, उस आर्टिकल के ऊपर रिफ्यूज्ड लिखा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया what are the thing that a letter box peon must take with him when he is about to proceed on his round. तो यहाँ बोला गया लेटर बॉक्स चपरासी को अपने साथ कौन कौन सी चीज़ें ले जानी चाहिए जब वह अपने दौर पर आगे बढ़-, बढ़ने वाला हो। तो the key of the letter box, changeable hour plates, bag to place the article found in letter boxes या फिर ऑल ऑफ the above. देखिए जो हमारे पास लेटर बॉक्स पीएन होता है जब वो दौरे पर जाता है, यानी कि जब भी वो अपनी बीट में जाता है अपने लेटर बॉक्सेस को क्लियर करने के लिए अपने साथ क्या क्या लेके जाता है। सबसे पहली चीज़ वो लेटर बॉक्स की चाबी लेके जाएगा, उसके बाद जो आवर प्लेट्स होती हैं जो भी चेंज करनी है उनको लेके जाएगा, उसके बाद क्या है कि एक बैग लेके जाएगा जिसमें अगर पोस्ट बॉक्स में कोई भी आर्टिकल मिलते हैं तो उनमें वो उसको रख के लाएगा। तो ठीक है, ये सारी चीज़ें लेके जाएगा। तो इस चीज़ का जो सही आंसर आएगा इस क्वेश्चन का वो आएगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया हमारे पास if any damage और any defect of letter box the letter box peon bring notice to the. यहाँ पे बोला गया हमारे पास कि अगर कोई भी डैमेज होती है लेटर बॉक्स को या कोई भी ऐसी प्रॉब्लम हो जाती है तो किसको इस चीज़ के बारे में नोटिस किया जाएगा, the post master, inspector, S S P, none of the above. तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा यह हो जाएगा हमारे पास ए, इस चीज़ के लिए पोस्ट मास्टर को बताया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया हमारे पास which mobile application used to for clearance of letter box. यहाँ पे बोला गया लेटर बॉक्स की निकासी के लिए कौन सा मोबाइल एप्लीकेशन का उपयोग किया जाता है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा हमारे पास बोला गया पी एम ए ऐप, पोस्ट इन्फो, अन्यथा लेटर बॉक्स क्लीनर या फिर अदर। देखिए हमारे पास जो ये वेरी वेरी IMPORTANT क्वेश्चन है, बार बार एग्जाम में पूछा जाता है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा ये होगा न्यन्यथा, जो न्यन्यथा सॉफ्टवेयर है उसका यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया mark the incorrect regarding duties of letter box peon.
जो LETTER BOX PEON होता है उसके कर्तव्यों के संबंध में कौन सा हमें यहाँ पे बताना है गलत है। तो क्लियरेंस ऑफ लेटर बॉक्स, वो लेटर बॉक्स की निकासी करेगा, तो बिल्कुल करेगा। Upload the data in Nyanyatha app, Nyanyatha app में डाटा को अपलोड करेगा। Remove the plates of changeable hour plate and replace with new one. इसके बाद बोला गया बदलने योग्य घंटे की प्लेट की प्लेटों को हटा देगा और नई के साथ उनको बदल देगा, यानी कि जो पुरानी हमारे पास आवर्स की प्लेट है उनको चेंज करके नई आवर प्लेट्स लगाएगा। नन ऑफ द अबव। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा नन ऑफ द अबव, इनमें से कोई भी गलत नहीं है, ये सारे ही सही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया mark the correct sequence of letter box clearance through Nyanyatha app. Nyanyatha app के माध्यम से लेटर बॉक्स क्लियरेंस का सही क्रम चिन्हित करें। तो यहाँ पे बोला गया open Nyanyatha GPS and update upload letters data in Nyanyatha app, उसके बाद चेक अपलोड डाटा। नेक्स्ट बोला गया upload letter data in Nyanyatha app, open Nyanyatha GPS and update check upload data, या फिर उसके बाद बोला गया check upload data, upload letter data in Nyanyatha app, open Nyanyatha GPS and update. तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा ये होगा हमारे पास ए। सबसे पहले वो क्या करेगा, न्यान्यथा ऐप जीपीएस को खोलेगा, उसके बाद अपडेट करेगा, उसके बाद उसमें अपलोड करेगा लेटर्स का डाटा, उसके बाद क्या करेगा उनको चेक करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया हमारे पास which of the following are the duties of letter box peon. तो यहाँ पे हमें बताना है कि इनमें से कौन कौन सी लेटर बॉक्स पीएन की ड्यूटीज़ हैं। Collection of letters from letter boxes installed within allocated area at scheduled hours and delivering them to the post office. तो यहाँ पे बोला कि हमारे पास कि जितने भी लेटर बॉक्सेस उसके एरिया में आते हैं वो क्या करता है, शेड्यूल्ड आवर जो भी होते हैं उनमें जाता है और वो वहाँ से लाके उनको क्या करता है, पोस्ट ऑफिस में डिलीवर करता है, पोस्ट ऑफिस में देता है। नेक्स्ट बोला गया following a planned route to clear letter boxes at fixed hours, और जो वो रो-, रूट को फॉलो करता है वो एक पहले से ही प्लान्ड रूट होता है, ठीक है। ऐसे नहीं कि वो जब चाहे ऐसे ही चला जाएगा, उसके लिए एक रूट पहले से ही प्लान किया हुआ होता है और फिक्स्ड आवर्स में, यानी कि उसमें जो भी वो जिस टाइम जाएगा वो आवर्स फिक्स होते हैं। उसके बाद बोला गया removing plates indicating the hours of clearance and replacing it with new plates indicating the next clearance hours. तो यहाँ पे क्या बोला गया हमारे पास कि वो पिछली प्लेटें जो भी उसके ऊपर लगी होंगी आवर्स प्लेट्स उनको हटाएगा और नई प्लेट्स लगाएगा जो कि नेक्स्ट क्लियरेंस आवर्स के इंडिकेट करेंगी। उसके बाद बोला गया locking letter boxes and ensuring proper fixation of hours plates and lock. उसके बाद क्या बोला गया लेटर बॉक्स को लॉक करेगा और घंटे प्लेट्स जो भी होंगी उनको क्या करेगा अच्छे से उनको लगा देगा, ठीक है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा ये हमारे पास सारे ही लेटर बॉक्स पीएन की ड्यूटीज हैं, तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा ये क्या होगा हमारे पास all of the above. Next question बोला गया after the letter box clearance letter box peon must be give the letter box keys to. यहाँ पे बोला गया कि लेटर बॉक्स को क्लियर करने के बाद उसकी जो चाबी होगी वो किसको दी जाएगी, रिस्पॉन्सिबल पोस्टल असिस्टेंट को या पोस्ट मास्टर को, आइदर ए और बी, या फिर he can keep keys with him, या वह चाबियाँ जो है अपने पास रखेगा। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा ये होगा सी, आइदर ए और बी, रिस्पॉन्सिबल पोस्टल असिस्टेंट या फिर पोस्ट मास्टर को वो दे सकता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया हमारे पास letter box are not cleared on. Very very important question है कि लेटर बॉक्स किस दिन क्लियर नहीं किए जाएंगे, Sunday, post office holidays, both and B या नन ऑफ the above. तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा ये होगा हमारे पास C, both A and B, ठीक है। संडे और पोस्ट ऑफिस हॉलीडेज को लेटर बॉक्सेस को क्लियर नहीं किया जाता है। उसके बाद बोला गया न्यन्यथा ऐप डेवलप्ड बाय, न्यन्यथा ऐप को किसके द्वारा विकसित किया गया है, C E P T Mysore, C E P T Hyderabad, P T C Vadodara या फिर नन ऑफ the above. तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ये होगा हमारे पास B, C E P T Hyderabad, centre for excellence in postal technology Hyderabad जो है उसके द्वारा इसको डेवलप किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया हमारे पास the service of letter box peon may be utilised as, पत्र बॉक्स चपरासी की सेवा के रूप में किया जा, उपयोग किया जा सकता है, यानी कि जो लेटर बॉक्स पियन है वो उसको और कौन से काम में लगाया जा सकता है, MTS, postman, पैकर या फिर नन ऑफ the above. तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा होगा सी, पैकर की तरह उसको लगाया जा सकता है। तो ये था हमारा duties of letter box peon वाला टॉपिक, वेरी वेरी IMPORTANT है, इसमें से एक आधा क्वेश्चन जरूर आता है और ये सारे ही वेरी वेरी IMPORTANT क्वेश्चन है और बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, थैंक यू।